नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी बताने वाले हैं डॉक्टर हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय सागर मध्य प्रदेश के अंतर्गत प्रवेश परीक्षा सत्र 2021-22 में जिन भी छात्रों ने पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए प्रवेश परीक्षा दी थी, उन सभी छात्रों के लिए यहाँ पे हम अनुमानित Cut-off List के बारे में आज बात करेंगे। तो यहाँ पे डॉक्टर हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय सागर मध्य प्रदेश के अंतर्गत आंसर की अपलोड कर दी गई है। समस्त छात्रों ने आंसर की जो है चेक कर ली होगी। अब इसके बाद हम अनुमानित Cut-off List के बारे में बात करेंगे कि पोस्ट ग्रेजुएशन में एमए, एमएससी आदि की जो Cut-off List है वो कितने पर लगभग जा सकती है और यहाँ पर जो पिछले वर्ष की जो Cut-off List थी वो कितनी थी। तो यहाँ पे सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे सत्र 2020-21 की जो Cut-off List थी लगभग सभी ने जो है Cut-off List पहले देख ली होगी। तो यहाँ पे अनुमान लगाया जा सकता है कि जो इस वर्ष की Cut-off List है वो कितनी हो सकती है। तो यहाँ पे हमने जो Cut-off List निकाला है इसके हिसाब से आपको यहाँ पे बताना चाहेंगे डॉक्टर हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय सागर मध्य प्रदेश के अंतर्गत एडमिशन सत्र बीस इक्कीस बाईस में पोस्ट ग्रेजुएशन की जो Cut-off List है वो लगभग कितनी हो सकती है। तो यहाँ पे ये जो Cut-off List है जिसमें हम बात करने वाले हैं ये अनुमानित है। इसमें जो आपकी फाइनल Cut-off List आएगी उसके हिसाब से आपका सिलेक्शन होगा। फाइनल Cut-off List जो है यहाँ पे बढ़ भी घट बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है, यानी यहाँ पे जो नंबर हम बताने वाले हैं इसमें से कुछ अंक प्लस और कुछ अंक माइनस भी यहाँ पे हो सकते हैं। तो ये जो Cut-off List है ये अनुमानित है, इसके हिसाब से आप जो है अपना अंदाज लगा सकते हैं और इसके बाद जो फाइनल Cut-off List है वो बहुत जल्द प्रकाशित कर दी जाएगी, जिसकी इन्फॉर्मेशन हमारे माध्यम से आपको दी जाएगी। यूजी के जो छात्र हैं यानी अंडर ग्रेजुएट के जो छात्र हैं उनके लिए हम अनुमानित Cut-off List पहले दे चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम पोस्ट ग्रेजुएशन के जो समस्त छात्र हैं उनके लिए यहाँ पे Cut-off List लेकर आए हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं यह Cut-off List अनुमानित है, यानी ये जो लिस्ट है ये हमने एक तीन दो से तीन वर्षों के अनुमान को लगाकर यहाँ पे एक Cut-off List निकाला हुआ है। यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे हिंदी एमए की। तो हिंदी एमए के जो समस्त छात्र हैं उनके लिए जनरल कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी और एसटी के लिए यहाँ पे Cut-off List निकाला गया है। तो यहाँ पे हिंदी एमए के लिए जनरल कैटेगरी 48, ईडब्ल्यूएस 40, ओबीसी 43 और एससी 40 और एसटी भी 40 प्लस यहाँ पे होगा। तो यहाँ पे जो Cut-off List है इसमें प्लस माइनस जो है अंक हो सकते हैं। तो यहाँ पे एमए हिंदी में जो Cut-off List है इसमें प्लस होगा 48 प्लस, 40 प्लस, 43 प्लस, 40 प्लस और 40 प्लस। इसके बाद हिस्ट्री एमए, एमए हिस्ट्री की बात करें तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए 114 निकल रहा है, तो 114 प्लस यहाँ पे हो सकता है। ईडब्ल्यूएस के लिए बात करें तो 75, ओबीसी 80, एससी 80 और एसटी 71। तो यहाँ पे इन सभी में प्लस हो सकता है। इसके बाद इंग्लिश एमए की बात करें तो इंग्लिश एमए में 75, ओबी 75 जनरल के लिए, ईडब्ल्यूएस 40, ओबीसी 50, एससी एससी 40 और एसटी का 40 प्लस यहाँ पे Cut-off List हो सकता है। इसके बाद इकोनॉमिक्स एमए की बात करें तो जनरल कैटेगरी में बहत्तर, ईडब्ल्यूएस में पचपन, ओबीसी में सत्तर, एससी में छिहत्तर, एससी में सड़सठ और एसटी में चालीस अंक यहाँ पे प्लस में हो सकता है। इसके बाद यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस की बात करें, पॉलिटिकल साइंस एमए की बात करें तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए नब्बे प्लस, ईडब्ल्यूएस के लिए सत्तर के लगभग और यहाँ पे ओबीसी अठहत्तर, एससी चौहत्तर और एसटी चालीस प्लस हो सकता है। इसके बाद आगे एमए क्रिमिनोलॉजी की बात करें तो 40 प्लस इसमें सभी में होने वाला है। इसमें 40 प्लस में सभी उम्मीदवारों को जो है यहाँ पे लगभग चांस हो मिल जाता है। यहाँ पे एक बात और कंफर्म करना चाहेंगे, अगर आपकी जो काउंसलिंग है वो पर डे के हिसाब से हुई तो यहाँ पे Cut-off List बहुत नीचे तक जा सकता है, और अगर आपकी जो काउंसलिंग है वो अगर एक ही डेट में दी जाती है तो यहाँ पे आपकी Cut-off List हाई हो सकती है। तो यहाँ पे अगर एक से दो Cut-off List दी जाती है तो यहाँ पे आपकी परसेंटेज कम हो सकती है, और अगर एक ही Cut-off List दी जाती है तो यहाँ पे परसेंटेज बढ़ सकती है। अब इसके बाद हम अब आगे चलते हैं। यहाँ पे आपका जो एमएससी माइक्रोबायोलॉजी का जो जनरल कैटेगरी है वो साठ, ईडब्ल्यूएस चालीस, इसके बाद ओबीसी साठ, एससी पचास और एसटी चालीस। इसके बाद आगे चलते हैं बायोटेक्नोलॉजी एमएससी चालीस प्लस यहाँ पे एससी, एसटी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए होने वाला है। इसके बाद हम आगे चलें बॉटनी एमएससी, बॉटनी एमएससी में आपका जनरल कैटेगरी के लिए नब्बे, एस ईडब्ल्यूएस के लिए पचास, ओबीसी के लिए सड़सठ, एससी के लिए छप्पन, एसटी के लिए चालीस प्लस यहाँ पे Cut-off List हो सकता है। इसके बाद केमिस्ट्री एमएससी की बात करें तो केमिस्ट्री में जनरल कैटेगरी इक्यावन यानी इक्यासी, ईडब्ल्यूएस पचास, ओबीसी इकसठ, एससी पचपन, एसटी चालीस प्लस यहाँ पे लगभग प्लस माइनस में यहाँ पे जो है मार्क हो सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे फॉरेंसिक साइंस एमएससी की बात करें तो 110 जर्नल, ईडब्ल्यूएस 102, ओबीसी 110, एससी 80 और एसटी सड़सठ के लगभग यहाँ पे आपका Cut-off List हो सकता है। इसके बाद आगे चलें जियोग्राफी एमए एमएससी की जो Cut-off List है वो लगभग जनरल कैटेगरी सतासी और ईडब्ल्यूएस अड़तालीस, ओबीसी इकहत्तर, एससी चालीस और एसटी चालीस प्लस या माइनस हो सकता है। इसके बाद आगे चले मैथ एमएससी एमए की, तो यहाँ पे एमएससी एमए के लिए सत, जनरल कैटेगरी के लिए सत्तर, ईडब्ल्यूएस छप्पन, ओबीसी अड़सठ, एससी और एसटी चालीस प्लस और माइनस यहाँ पे Cut-off List हो सकता है। इस लिस्ट में जो है लगभग प्लस के ऊपर जो है Cut-off List होने वाला है, माइनस के जो है कम चांस हो सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे फिजिक्स एमएससी की बात करें तो फिजिक्स एमएससी में जनरल कैटेगरी अस्सी, ईडब्ल्यूएस संतावन, ओबीसी उन्यासी और एससी अंठावन और एसटी चालीस प्लस यहाँ पर हो सकता है। इसके बाद जूलॉजी एमएससी की बात करें तो जनरल कैटेगरी सतासी, ईडब्ल्यूएस चौवन, ओबीसी संतावन, एससी एसटी चालीस प्लस हो सकता है। इसके बाद एम फार्म एम फार्म की बात करें तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए 109 प्लस 109 प्लस 9 से ज़्यादा ही जाएगा, तो जनरल कैटेगरी के लिए 109 प्लस ही होगा और ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 104 प्लस होगा और ओबीसी के लिए 107 के लगभग हो सकता है। इसके बाद एससी अंठानवे और एसटी चौंसठ, तो यहाँ पे ये जो एम फॉर्म के कट ऑफ है यहाँ पे प्लस ही होंगे, माइनस की कम चांस है। इसके बाद एलएलबी की बात करें तो एलएलबी में समस्त छात्रों के लिए जो Cut-off List है वो यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए 125, ईडब्ल्यूएस 80, ओबीसी 110, एससी इक्यासी और एसटी 40 प्लस यहाँ पे हो सकता है। इसके बाद कंप्यूटर एप्लीकेशन एमसीए में और जनरल कैटेगरी के लिए उन्यासी, ईडब्ल्यूएस चौवन, ओबीसी इकहत्तर, एससी और एसटी चालीस। इसके बाद बिजनेस मैनेजमेंट एमबी एमबीए में जनरल कैटेगरी नवासी और ईडब्ल्यूएस के लिए बात करें तो सत्तर, ओबीसी इक्यासी और एससी बहत्तर और एसटी चालीस। तो ये समस्त पोस्ट ग्रेजुएशन के जो सब्जेक्ट है इनके जो Cut-off List है ये प्लस माइनस में हो सकते हैं। ये अनुमानित Cut-off List है। अगर इनसे ज़्यादा आपके नंबर हैं, अगर इससे प्लस में आपके नंबर हैं तो आपके जो चांस हैं वो नाइन्टी निन्यानवे परसेंट यहाँ पे आपके चांस हैं। और अगर यहाँ पे आपके माइनस नंबर हैं तो यहाँ पे आपके कम चांस हो सकते हैं। यहाँ पे जो Cut-off List है अनुमानित है, यहाँ पे आपके जो Cut-off List है जो ये प्लस माइनस हो सकता है। यहाँ पे और अच्छे से अगर आपको कंफर्म करना है तो आप जो है यहाँ पे वापस जो 2020-21 की जो Cut-off List है इसके हिसाब से भी आप चेक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हो सकता है बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है। तो और भी जानकारी के लिए अगर आप हमसे कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं, कमेंट के माध्यम से हेल्प करने का पूरा प्रयास करेंगे। और एजुकेशन संबंधित पूरी जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली पूरी जानकारी आप तक हम सबसे पहले पहुंचाते रहें। धन्यवाद।